Hello everyone, welcome to PHARMAROCKS YouTube channel. PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे INFLAMMATORY BOWEL DISEASES के बारे में और सीखेंगे ये डिसीज़ होने के कारण वगैरह क्या है, मतलब कि उसके कोजेज हम सीखेंगे, फिर उसके लक्षण क्या होते हैं, सिम्टम्स वगैरह क्या डेवलप होते हैं और कौन से MEDICINE वगैरह को यूज़ करके ये डिसीज़ के इलाज होता है, TREATMENT होती है, वो सब जानेंगे डिटेल में ये VIDEO LECTURE में about the INFLAMMATORY BOWEL DISEASE के, जिसको हम शॉर्ट में कहते हैं IBD. तो IBD की समस्या होने पर उसका इलाज किस तरह से होता है वो हम जानते हैं डिटेल में। तो expert lecture by AMAR SIR, ASSISTANT PROFESSOR and FOUNDER of PHARMAROCKS. Thank you for being two lakh family of PHARMAROCKS. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ। एक्सेस करिए STUDY MATERIAL, test series, VIDEO LECTURE PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। तो Android user Android app download करे, आईफोन यूजर ऐप स्टोर से डाउनलोड करे। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। तो सबसे पहले जो कॉन्सेप्ट है वो समझिए INFLAMMATORY BOWEL DISEASE के बारे में। तो ये जो मेडिकल टर्म है, जो बाउल कहते हैं एनाटॉमिकल टर्म, तो बाउल का मतलब होता है इंटेस्टाइन। कि यहाँ पे आप जो देख रहे हैं डायग्राम के अंदर, तो लोअर गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट जो है यहाँ पे, कि जो हमारा पाचन तंत्र का जो नीचे का हिस्सा जो हम कहते हैं खासकर, तो वहाँ पे होते हैं हमारे इंटेस्टाइन के, जिसको कहा जाता है बाउल। तो ये lower GI tract related disease हम कह सकते हैं और इसके अंदर यहाँ पे स्पेशली हो जाती है सूजन। कि आप देख सकते हैं कि ये जो लाल कलर का जो पोर्शन दिखाया गया है, मतलब कि वहाँ पे क्या हुआ है, सूजन से आपको देखने को मिल रही है, इन्फ्लामेशन देखने को मिल रहा है। तो ये डिसीज़ के अंदर मेन एक ही कॉन्सेप्ट है कि लोअर जीआई ट्रैक या फिर जो हमारे कॉलोन का जो पोर्शन है, इंटेस्टाइन्स के जो पोर्शन है, स्मॉल या फिर लार्ज इंटेस्टाइन, तो वहाँ पे हो जाती है सूजन। तो उसके दो पार्ट पड़ते हैं डिसीज़ के, एक तो कोलाइटिस कि जो स्पेशली असर करता है कोलन को, कि जो लार्ज इंटेस्टाइन है, एंड क्रोहन्स डिसीज के जिसके अंदर स्मॉल इंटेस्टाइन भी वहाँ पे इन्फेक्टेड होता है। तो it is characterized by chronic inflammation of the gastrointestinal tract and damage it. कि क्रोनिक मतलब कि लंबे समय तक हमारे जो जीआई ट्रैक के जो लोअर पोर्शन है वहाँ पे इन्फ्लामेशन रहता है और वहाँ पे क्या होता है, स्पेशली डैमेज होता है। कि आप देख सकते हैं कि ये सूजन वगैरह देख सकते हैं, डैमेज देख सकते हैं। तो हिंदी में समझे डिटेल में, तो INFLAMMATORY BOWEL DISEASE को आप ऐसे टर्म के रूप में समझ सकते हैं कि जो पेट के अंदरूनी हिस्सों में आई सूजन और अन्य समस्याओं को बताने के लिए उपयोग किया जाता है। कि INFLAMMATORY BOWEL DISEASE जो वर्ड है कि इसको ऐसे तरह के समझ सकते हैं कि ये आपके पेट के अंदरूनी हिस्से, मतलब कि ये कॉलोन का पोर्शन आप देख सकते हैं, इंटेस्टाइन के अंदर के पोर्शन, तो वहाँ पे आप देख सकते हैं कि काफ़ी ये सूजन आपको देखने को मिल रही है कि ये जो पोर्शन देखो आप, तो ये पूरा जो अंदर का जो देख सकते हैं आप, तो वहाँ पे सूजन देखने को मिल रही है, आपको इन्फ्लेमेशन देखने को मिलता है और ये एक पाचन तंत्र से जुड़ी समस्या है, बीमारी है कि जो क्रोनिक इन्फ्लेमेशन की वजह बन जाती है कि क्रोनिक इन्फ्लेमेशन काफ़ी लंबे समय तक वहाँ पे सूजन रहेगी और उसके कारण बहुत सारे कॉम्प्लिकेशंस होते हैं कि जो हम सिम्टम सीखेंगे उसमें आपको पता चलेगा। तो ये होने के रीज़न समझते हैं कि रीज़न क्या है कि IBD की समस्या होती क्यों है। तो उसके कुछ ऐसे रीज़न है कि एग्जैक्ट रीज़न अभी तक किसी को पता नहीं है IBD होने के, but sometime it is called a defective immune system कि अपने आपके बॉडी की जो इम्यून सिस्टम है समझो कि डिफेक्टिव है तो उसके कारण भी आपको INFLAMMATORY BOWEL DISEASE हो सकता है कि जैसे कि आपके ही इम्यून सिस्टम के जो सेल है वो क्या करेंगे, आपके ही बॉडी के ऊपर अटैक करना स्टार्ट करेंगे, मतलब कि आपकी बॉडी के जो हेल्दी सेल्स होते हैं उनके ऊपर अटैक करते हैं एंड उनको डैमेज करना स्टार्ट करेंगे। अब हेल्दी सेल्स डैमेज होंगे तो वहाँ पे क्या होगा कि वो उनका इन्फेक्शन लगेगा और इन्फेक्शन होने के बाद आगे जाके वो इन्फेक्शन इन्फ्लेमेशन के अंदर कन्वर्ट होता है कि और ये लंबे समय तक चलने से क्रोनिक इन्फ्लेमेशन बन जाता है कि जो लंबे समय तक वहाँ पे सूजन रहती है। तो दूसरे भी कुछ ऐसे रीजंस आप दे सकते हैं कि जो जीनेटिक ससेप्टिबिलिटी, मतलब कि जो जीनेटिक रीजंस भी होते हैं कई बार INFLAMMATORY BOWEL DISEASE होने के पीछे, कि पेरेंट्स को समझो कि प्रॉब्लम था या फिर आपके फैमिली हिस्ट्री में किसी को प्रॉब्लम था तो भी जीनेटिकली आपको हो सकता है। एनवायरमेंटल फैक्टर्स भी अफेक्ट करते हैं कई बार। फिर mucosal and systemic immune responses की, जैसे हमने ये पॉइंट समझा कि इम्यून सिस्टम अटैक करना स्टार्ट कर देती है हेल्दी सेल्स के ऊपर और उनको डैमेज करना स्टार्ट कर देगा। फिर जो कुछ इंटेस्टाइनल माइक्रोबायोटा होता है, मतलब कि जो इंटेस्टाइन के अंदर रहे जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं वो भी कई बार ये इन्फेक्शन करने के लिए रिस्पॉन्सिबल बनती है। तो ये सभी रीजंस मिला के रीज़न मिला के बना जो कंडीशन फॉर्म करते हैं जिसको हम कहते हैं INFLAMMATORY BOWEL DISEASE की शॉर्ट में इसको हम कहते हैं IBD. अब समझते हैं उसके सिम्टम, तो बहुत सारे अलग अलग सिम्टम्स देखने को मिलते हैं। तो कॉमन सिम्टम्स देखें कि इसके दो कंडीशन है IBD के, एक तो क्रोहन्स डिसीज़ और दूसरा अल्सरेटिव कोलाइटिस। कि कोलाइटिस में सिर्फ कॉलोन का पोर्शन लार्ज इंटेस्टाइन अफेक्ट होते हैं, वहाँ पे अल्सर भी होता है, इन्फ्लेमेशन भी हो जाता है, जबकि क्रोहन डिसीज़ के अंदर लार्ज के साथ साथ स्मॉल इंटेस्टाइन को भी असर पड़ती है और वो इन्फेक्शन आगे और भी ऊपर तक बढ़ सकता है।
तो उसके सिम्टम्स हम देखें तो डायरिया हो सकता है और डायरिया के साथ जो है वो ब्लड आ सकता है, म्यूकस भी आ सकता है कि जिसको हम कह सकते हैं कि स्टूल इन ए ब्लड। फिर फीवर हो सकता है, आपको काफ़ी फीवर रहेगा, एनेमिक हो सकते हैं आप, फीवर हो सकता है, पसीना जैसा हो सकता है और जॉन्डिस जैसा भी आपको जो है वो फील होगा। एब्डोमिनल पेन एंड क्रैम्पिंग होना स्टार्ट होगा कि एब्डोमिन का जो पोर्शन है वहाँ पे क्रैम्प्स जो है वो स्टार्ट हो जाएंगे। फिर ब्लड इन your stool के डायरिया हो रहे हैं तो उसके साथ ब्लड आ सकता है। रिड्यूस एपेटाइट, आपकी जो भूख है वो कम हो जाएगी और जिसके कारण अनइंटेंडेड वेट लॉस, कि आपके बॉडी का वेट भी जो है वो लॉस होगा। कुछ लोगों के अंदर स्किन रैशेस जैसा भी देखने को मिलता है बॉडी के ऊपर। तो ये सब सिम्टम्स डेवलप होते हैं क्रोन्स डिसीज़ या फिर अल्सरेटिव कोलाइटिस के पेशेंट्स के अंदर। तो आप जानते हैं उसके TREATMENT के बारे में कि किस तरह से इसका इलाज होता है। तो ये डिसीज़ के अंदर मेन एक रीज़न है इन्फ्लेमेशन है। तो सबसे पहला जो TREATMENT का जो टारगेट होता है कि इन्फ्लेमेशन को कम करना, तो इन्फ्लेमेशन को कम करने के लिए एंटी इन्फ्लेमेटरी MEDICINE जो है वो यहाँ पे यूज़ की जाती है TREATMENT के अंदर। तो first step inflammatory bowel disease के अंदर जो TREATMENT का हम फर्स्ट स्टेप कहें तो वो है एंटी इन्फ्लेमेटरी ड्रग्स। तो एंटी इन्फ्लेमेटरी ड्रग्स के अंदर स्पेशली कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स यूज़ किए जाते हैं कि जो स्टेरॉइडल मेडिकेशंस हम कहते हैं एंटी इन्फ्लेमेटरी, और एमिनोसैलिसाइलेट्स यूज़ किया जाता है जैसे कि मेसेलामाइन है, बाल्सालेजिन है एंड ऑल्सालेजिन। तो ये तीनों जो लेजिन्स है, मेसालामाइन है, तो वो यूज़ किए जाते हैं एंटी इन्फ्लेमेटरी के तौर पे। फिर एमिनोसैलिसाइलेट्स में आप देखो तो सल्फासेलेजाइन के यहाँ पे टैबलेट्स देख सकते हैं कि जिसके स्ट्रेंथ होती है 500 मिलीग्राम। तो as per the direction of physician आप जो है वो ये टैबलेट्स जो है वो यूज़ कर सकते हैं कि पेशेंट के कंडीशन, पेशेंट की कंडीशन नॉर्मल है तो यूजुअली ये जो दिन में एक ही टैबलेट जो लिया जाता है, वन टैबलेट पर डे, और कंडीशन और ज़्यादा ख़राब है तो वो जो है वो डोज दिन में दो टैबलेट जैसा भी कर सकते हैं, डिपेंड ऑन द कंडीशन. फिर ऑल्सालेजिन्स के टैबलेट आते हैं कि जो भी सिमिलर है सल्फासेलेजिन के, बाल्सालेजाइड होते हैं एंड मेसालामाइन। तो ये एमिनोसैलिसाइलेट्स यूज़ किया जाते हैं IBD के TREATMENT के अंदर। फिर आगे देखिए ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स के अंदर तो ये स्टेरॉइड है कि जैसे प्रेडनिसोलोन है, मिथाइल प्रेडनिसोलोन भी आता है, फिर प्रेडनिसोन है, प्रेडनिसोलोन, हाइड्रोकॉर्टिसोन आते हैं, बुडेसोनाइड आता है, एजाथायोप्राइन एंड सिक्स मरकैप्टोप्यूरिन जैसे मेडिकेशन। तो ये सभी यूज़ किए जाते हैं, ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स कहे जाते हैं। तो इनमें से कोई भी जो है वो प्रीफर किया जाता है पेशेंट की कंडीशंस के बेस पे। सबसे पॉपुलर हम देखें तो प्रेडनिसोन एंड प्रेडनिसोलोन जो है वो सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है कि जो 20 मिलीग्राम स्ट्रेंथ में रहते हैं और आर एक्स ओनली मेडिकेशंस रहेंगे कि जो प्रिस्क्रिप्शन बेस्ड मेडिकेशन हम कहते कहते हैं। फिर मिथोट्रेक्सेट का ये जो इंजेक्शन आता है प्रिस्क्रिप्शन बेस्ड इंट्रावेनसली इन्फ्यूज़न से ये इंजेक्शन दिया जाता है स्पेशली क्रोन्स डिसीज़ के अंदर, कि जब इन्फ्लामेशन और सूजन स्मॉल इंटेस्टाइन में भी है साथों साथ लार्ज के साथ, तो वहाँ पे ये प्रेफर किया जाता है मिथोट्रेक्सेट इंजेक्शन। बट वो अल्सरेटिव कोलाइटिस के अंदर यूज़ नहीं किया जाता बिकॉज अल्सरेटिव कोलाइटिस में उसकी इफेक्टिवनेस जो है वो देखी नहीं गई है कोई, इसलिए सिर्फ और सिर्फ क्रोन्स डिसीज़ के अंदर ये इंजेक्शन यूज़ किया जाता है कि जिसको मिथोट्रेक्सेट कहते हैं कि वो एंटी कैंसर मेडिकेशन भी है, कि एंटी कैंसर में भी आता है ये मिथोट्रेक्सेट। फिर समझे anti T N F alpha, T N F मतलब कि ट्यूमर नेक्रोसिस फैक्टर कहा जाता है। ये ऐसा फैक्टर है कि जो इन्वॉल्व होता है सिस्टेमिक इन्फ्लामेशन के अंदर, कि बॉडी के अंदर बहुत सारे ऐसे एरियाज के अंदर सूजन देखने को मिले तो वहाँ पे रिस्पॉन्सिबल बनता है ये एक फैक्टर जिसको कहा जाता है टी एन एफ। तो उसको ब्लॉक करना ज़रूरी है, उसकी एक्टिविटी को इनहिबिट करना ज़रूरी है। तो उसके लिए उसका एंटी मेडिकेशन कि जिसका एंटीडोट जिसे हम कहते हैं, तो उसका एंटी मतलब कि anti T N F alpha therapy, और उसमें जो पॉपुलर एम ए बीज के जो मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज़ जो हम कहते हैं बायोटेक्नोलॉजी के टेक्निक से ज़्यादातर बनाए जाते हैं, तो उसके अंदर इन्फ्लेक्सिमैब के जो मेडिकेशन है, अडालिमुमैब है एंड सेर्टोलिजुमैब, तो ये तीनों जो है वो काफ़ी पॉपुलर मेडिकेशन है कि as a anti T N F alpha therapy के तौर पे यूज़ किए जाते हैं। तो ये कब यूज़ किया जाता है कि पेशेंट्स के ब्लड टेस्ट किया जाता है और उसमें आप जो सी रिएक्टिव प्रोटीन देखो तो सी आर पी का लेवल कितना देखने को मिलता है वो देखा जाता है। तो उससे पता चलता है कि कितना इन्फेक्शन उसके अंदर फैला हुआ है बॉडी के अंदर, कितना सूजन वगैरह है, तो उससे पता चलेगा कि पेशेंट की कंडीशन कैसी है, उसके तौर पे ये मेडिकेशंस उसको प्रिस्क्राइब किए जाते हैं। तो anti T N F alpha में अंदर हम देखें तो efficacy of them in ulcerative colitis is doubtful, but Crohn's disease के अंदर वो ज़्यादा यूज़ किए जाते हैं। Infliximab is given by I V route. यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इन्फ्लिक्सिमैब का ये वन वायल देख सकते हैं हंड्रेड मिलीग्राम के अंदर, कि जो प्रिस्क्रिप्शन बेस्ड मेडिकेशन रहता है एंड सब क्यूटेनियस रूट से जो है वो दिए जाते हैं। सॉरी, ये जो है वो इंट्रावेनसली दिया जाता है और बाकी के दो जो हमने देखे इंजेक्शंस वो सबक्यूटेनियस रूट से दिया जाता है। Certolizumab is pegylated anti T N F alpha indicated for Crohn's disease, तो ये भी क्रोहन्स डिसीज के अंदर यूज होता है सर्टोलिजुमैब। तो ये थे anti T N F alpha therapy. आगे समझे एंटी इंटीग्रिन थेरापी। तो एंटी इंटीग्रिन थेरापी के अंदर नेटालिजुमैब जो है वो यहाँ पे आप देख सकते हैं वो यूज़ किया जाता है। Is moderate to severe Crohn's disease not responding to other therapies, कि क्रोन्स डिसीज़ के अंदर दूसरी कोई भी थेरापी यूज़फुल नहीं है तो उस वक्त आपके पास ये एक ऑप्शन रहता है नेटालिजुमैब इंजेक्शंस के, and it is targeted against A four sub unit of integrins, कि जो इन्फेक्शन है, इन्फ्लेमेशन वगैरह से रिलेटेड जो मेडिएटर्स होते हैं उनको कम करके ये मेडिकेशन जो है वो अपना काम करेगी और इफ़ेक्टिव साबित होते हैं IBD के इलाज के अंदर। ड्रग ऑफ चॉइसेस की बात करें तो सबसे पहले जो चॉइस रहती है स्टार्टिंग के अंदर तो कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स रहते हैं इसके अंदर, जैसे कि ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स की हम बात करते हैं, प्रेडनिसोन है, prednisolone, hydrocortisone, budesonide and azathioprine six M P वगैरह रहेंगे drug of choice. Drug of choice के शुरुआत कहाँ से करें तो ये MEDICINE से समझो कि पेशेंट ठीक हो रहा है तो आगे वो anti T N F alpha या फिर दूसरे मेडिकेशंस की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ इससे ही ठीक हो जाएगा। बट इससे ठीक ना हो तो जो है वो आप आगे दूसरे मेडिकेशंस यूज़ करेंगे जो हमने डिस्कस किया अभी। फिर अल्सरेटिव कोलाइटिस के अंदर ड्रग ऑफ चॉइस देखें तो five S A derivatives, five S A के अंदर जैसे हमने देखा कि फाइव एमिनो सैलिसिलिक एसिड के डेरिवेटिव सल्फासेलेजिन है, ऑल्सालेजिन है, बाल्सालेजाइड है, मेसालामाइन है, तो ये सब रहेंगे drug of choice for ulcerative colitis. अब बात करें तो ये मेडिकेशन के अंदर सबसे पहले यह है कि ये स्टार्टिंग थेरेपी आप ये मेडिकेशन से यूज़ करते हैं और इनसे फ़र्क ना पड़े तो ही दूसरे मेडिकेशंस यूज़ करते कि जो हमने ये लेक्चर के अंदर जो इंजेक्शंस वगैरह के बारे में भी डिस्कस किया और दूसरे जितने भी कि मिथोट्रिक्सेट की हमने बात की, तो वो सब इंजेक्शन या मेडिकेशन जब ये सब ओरल ले, ओरली लेने वाले टैबलेट से TREATMENT नहीं होता तो ही आपके पास वो ऑप्शंस रहते हैं। तो thank you for attending this lecture. Join कर सकते हैं व्हाट्सएप ग्रुप, एक्सेस कर सकते हैं study material, test series and video lecture PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। तो एंड्रॉयड यूज़र डाउनलोड कर सकते हैं Android app, iPhone user app store से। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। Good luck and all the best.